नमस्कार। अगर आप महसूस करें अपने आसपास की हवाओं में थिरकन, जब बढ़ने लगे आपके दिल की धड़कन, तो समझ जाइएगा कोई अपने पैरों की थाप से इस गर्मियों में चांदनी की ठंडक उड़ेल रहा है, और वो कोई और नहीं पद्मश्री shovana narayan जी हैं। एक बेहतरीन कथक dancer होने के साथ साथ वो एक जिंदा दिल इंसान भी है। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका cliq india में।
बहुत बहुत धन्यवाद और आपको नमस्कार।
<laughs> नमस्ते मैम। सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी। आज आपको एक पुरस्कार मिल रहा है। समाज में जेंडर इक्वालिटी एक बहुत बड़ा चैलेंज है और उस क्षेत्र में आपने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अब से कुछ ही घंटों बाद आपको उसके लिए पुरस्कृत भी किया जाएगा। समाज को जेंडर इक्वालिटी के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जीवन में अगर हम देखें तो ईश्वर ने जब हमें बनाया है तो दोनों को इक्वल भाग में बनाया। और अगर हम अपने हिंदुस्तानी दर्शन शास्त्र को भी देख ले, भारतीय दर्शन शास्त्र को भी, तो हम अर्धनारीश्वर का स्वरूप कहते हैं कि आधा पुरुष और आधा स्त्री। और अगर स्त्री ना हो, वो शक्ति का स्वरूप ना हो, तो शिव तो शव ही हो गया ना।
जी।
तो दो, दोनों का बहुत इम्पोर्टेंस है। और हमारे यहाँ स्त्री शक्ति को उतना ही इम्पोर्टेंट दर्जा दिया गया है जितना कि पुरुष शक्ति को। तो पुरुष और शक्ति दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं। और और आप एक और भी देख सकते हैं कि हमारे यहाँ जितने भी देवी देवता हैं, शक्ति के बगैर उनका देवी का जो अर्धांगिनी के रूप स्वरूप है उसके बगैर वो पूर्ण नहीं होता है।
जी बिल्कुल।
और अर्धनारीश्वर तो जैसे मैंने कहा है ही है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और यही कारण है कि आ, अगर हम डिविजन्स करते हैं, भेदभाव करते हैं, तो कौन लाता है? आप और हम करते हैं। वहाँ से हम होकर नहीं आए हैं, इन the sense कि ठीक है दोनों की बायोलॉजिकली डिफरेंस है, लेकिन स्टेटस वाइज दोनों साथ हैं। आप और हम एक दूसरे। और वो ज़्यादातर होता है जब हम एक दूसरे को दबाते हैं, वो होता है कि हम कहीं ना कहीं अपने मन की ईगो या कुछ प्रभुत्वता दिखाने के लिए, और अगर वो बात मिट जाए और एक दूसरे के प्रति रिस्पेक्ट हो, आदर हो, संवेदना हो, सद्भावना हो, तब इक्वालिटी तो हमेशा हो ही जाती है।
ये बिल्कुल आपने सही बात की, जो समाज के दोनों हिस्से हैं उन दोनों का बराबर होना बहुत ज़रूरी है। मैम, हम कई सालों से आपके द्वारा जो कला और संस्कृति को संजीवनी देने का एक जो प्रण आपने लिया हुआ था, ये तो हम देखते ही आ रहे हैं, लेकिन इसकी शुरुआत कैसे हुई? आपका एक कथक नृत्यांगना के तौर पे आना कैसे संभव हो पाया?
ये तो कहूँगी कि शुरू से ही हो गया था। इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है, मैं कहानी बता दूं जो मैं अपने पिताजी से सुनती थी, वो हंसते थे और कि जैसे हर बच्चे में ऊर्जा होती तो मेरे में भी बहुत सारी ऊर्जा थी।
जी बिल्कुल। <laughs> जी बिल्कुल, हम वही जानना चाहते हैं।
तो मैं हमेशा कुछ ना कुछ करने के बाद कहती थी माँ से, रोने लगती थी, माँ अब मैं क्या करूँ माँ। माँ ने कहा ना रे भैया काहे को रोना धोना, नाचो। तो अब वो ही मैं कर रही हूँ, तब से मैं नाचते आ रही हूँ। लेकिन ये तो हुआ मजाक, लेकिन वो सचमुच माँ मेरी मुझे ले गई। हम मेरा जन्म कलकत्ते का था क्योंकि मेरे पिताजी उस समय उनकी पोस्टिंग कलकत्ते में थी, तो माँ ले गई वहाँ साधना बोस के यहाँ, जो उस समय ज़माने के बहुत ही मशहूर डांस एक्ट्रेस थी। और साधना जी से मेरी मुलाकात हुई शायद बहुत दशकों के बाद नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। तब और वो मुझे बता रही थी कि तुम ऐसे आई, तुम वैसे आई। मैंने कहा क्या कैसे आई? तो इसे कि तुम आई तो तुम इतनी छोटी थी कि तुम्हारी माँ को दे, तुमको देख के ही मैं तो घबरा गई। और तुम्हारी माँ से मैंने बंगाली में कहा कुलेर बाचा निये एसचो, यानी गोद का बच्चा लेकर आई हो। और फिर लेकिन तुम सब लोग चले जाते थे, तुम वहीं, और तुम एकदम, मैं अपेरेंटली मैं उस उस ज़माने में कभी मुस्कुराती नहीं थी। <laughs> मैं बड़ी सीरियस थी और मैं ऐसे करके सीरियस गई कि मुझे और सीखना। तो साधना जी आ, आ, मेरे पैर पकड़ कर मुझे सिखाती थी। तब मैंने पूछा कि आप मुझे क्यों यातना याद रखती हैं, क्यों मैं तो इतने सालों से चाहिए, इसलिए कि तुम्हारा जो इंटरेस्ट था वो, और फिर उसके बाद तुम्हारे बारे में मैं खबर लेती थी, क्योंकि जब तुम दिल्ली आई तो नैना जी तो मेरी छोटी बहन है ना, नैना जी, तो उनसे मिलता रहता।
जैसे माँ बाप बोलते हैं कि पूत के पाँव पालने पर ही पता चल जाते हैं, और उस समय जो आपकी पहली गुरु एक तरह से बनी, उन्होंने आपका जो भाव भंगिमा थी उसी से पहचान लिया। लेकिन आप एक जमींदार परिवार से बिलोंग करती हैं, तो क्या आपका जो ये नृत्य चूज करना या कथक चूज करना मुश्किल पड़ाव नहीं रहा आपके लिए?
आज ज़मींदार प्लस बैरिस्टर, क्योंकि वहाँ हमारे पर्टिकुलर दोनों ही घर में लीगल फील्ड था, तो दोनों ही लॉयर्स बाय प्रोफेशन थे और ज़मींदारी तो थी ही थी, लेकिन ऑल्सो लॉयर्स थे बाय प्रोफेशन।
जी।
तो पर्टिकुलरली मैं कहूँगी मेरी माँ के यहाँ ज़्यादा मैं उसके कि बहुत ही इम्पोर्टेंस दिया गया था कि हर बच्चे को सरस्वती के हर एस्पेक्ट, जो विद्या के हर एस्पेक्ट में सबको ट्रेनिंग, लड़का हो या लड़की हो कोई फ़र्क नहीं, तो सबको मिलेगा। और उन लोग देवी के बहुत भक्त थे, तो तो उनके घर में सभी का नाम जो था अंबिका चरण, श्यामा चरण, रमा चरण, फला, ये ना इस तरह के जितने भी देवी के नाम थे, तो सब, तो आदमी हो या औरत, वो देवी का नाम था।
हम्म, बिल्कुल।
और तो वहाँ से तो हर बच्चे को, तो घर में मुझे याद है कि माँ मेरे कानों में भागवत गीता गाया करती थी मैं, क्योंकि हम लोग के यहाँ वो फ्रीडम फॉर मूवमेंट का बहुत जोर था।
हम्म
मेरे नाना जी उन्नीस सौ तेईस में
हम्म
कॉन्टेस्ट किए थे एज एन इंडिपेंडेंट और सेंट्रल असेंबली, उस समय का पार्लियामेंट, सेंट्रल असेंबली के मेंबर थे।
हम्म।
और और अभी पता चला कि जब वो खुदीराम बोस का केस था तो यंग लॉयर थे, फायरी लॉयर थे, वो खुदीराम के तरफ से थे, <laughs> उनके फादर ऑपोजिट तरफ से थे।
अच्छा।
तो इस तरह के तो इस तरह की जज्बा थी कि अपने नेशनलिज्म, पेट्रियाटिज्म, और घर में हर एक बच्चे को भागवत गीता से पुराण, ये सब वेद की ऋचाएं याद रहती थी। और यहाँ तक कि फिर क्योंकि स्वतंत्रता आंदोलन का माहौल था, तो बचपन में मुझे याद है मैं करती थी हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, वो इस तरह से। और ये आ, दिनकर जी की वो कविता, बनिता की ममता न हुई सुख का न मुझे न कुछ हो हुआ, वो सब पूरा। आ, तो एक तरफ भागवत गीता, एक तरफ पुराण, ये सब वेद की ऋचाएं, और दूसरी तरफ स्वतंत्रता आंदोलन के कविताएं और गीत, वो उसके साथ मैं पली बढ़ी हूँ। और और घर में संस्कृत लिटरेचर, हिंदी लिटरेचर के साथ पली बढ़ी, और फिर वो एक एक जीवन का एक अटूट हिस्सा बन गया। और घर में हमारे हमेशा साहित्यकार आते थे, समाज सेवक आते थे। तो कलकत्ते में वो था, फिर बम्बई चले गए तो फिर वहाँ भी रहा, वही माहौल रहा। दिल्ली आए तो वैसे ही माहौल रहा।